इस वीडियो में समकोण त्रिभुज, न्यूनकोण त्रिभुज और अधिक कोण त्रिभुज ये सभी आपको जानने को मिलेगा, तो बस ध्यान से देखिए।
आइए साथियों, आज हम समझने वाले हैं समकोण त्रिभुज। ओके, तो यहाँ पर लिखा हुआ है समकोण त्रिभुज और जिसे हम इंग्लिश में बात करें तो राइट एंगल ट्रायंगल। ओके, और यहाँ पर परिभाषा है, परिभाषा से आपको समझ ना आएगी तो एग्जाम्पल से पक्का समझ आ ही जाएगा। यहाँ पर है ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक मान 90 डिग्री हो तथा बाकी कोणों का योग कितना होना चाहिए, 90 डिग्री ही होना चाहिए, तो वो आपको क्या कहलाता है, समकोण त्रिभुज। ओके, तो यहाँ पर परिभाषा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो लिखिएगा वीडियो को रोक कर। ओके, तो आइए अब हम इसको उदाहरण से समझते हैं। तो यहाँ पर आसानी से आपको दिख रहा है क्या, समकोण त्रिभुज दिख रहा है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक मान 90 डिग्री हो, तो मतलब ये है कि त्रिभुज में कितने कोण होते हैं, तीन कोण होते हैं। एक यहाँ हो गया, दूसरा यहाँ हो गया और तीसरा यहाँ हो गया। इन तीनों कोणों में से कोई एक का मान कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है 90 डिग्री होना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक का मान कितना है, 90 डिग्री, तथा बाकी कोणों का योग कितना होना चाहिए, 90 डिग्री ही हो। तो जैसे देख सकते हैं एक का कितना है, 90 डिग्री, और बाकी कोण का योग कितना है, जैसे 60 यहाँ पर है और 30 यहाँ पर है। इन दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो हमारा आ जाता है कितना, 90 आ जाता है। तो एक तरफ से ये क्या है, हमारा समकोण त्रिभुज है। जी हाँ, यहाँ पर समझिए मैं क्या कह रहा हूँ। यहाँ पर है कि एक कोण मान कितना होना चाहिए, 90 डिग्री, तो एक का मान कितना है, 90 डिग्री, तथा बाकी कोणों का मान कितना होना चाहिए, 90 होना चाहिए। तो यहाँ पर 60 न लिख करके यहाँ और 30 न लिख करके यहाँ पर हम मानते हैं 45 और यहाँ पर भी मानते हैं हम 45, और साइज इसको छोटा करता हूँ, यहाँ पर मानते हैं 45। तो हम यहाँ पर 60 न लिखते हैं और 30 न लिखते हैं और 45 45 लिखते हैं, तो क्या 45 यहाँ और 45 यहाँ, ये दोनों को जोड़ेंगे तो 90 आ जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल 90 आ जाएगा। और पहले से कितना है, 90, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। और आप सबको भी पता है कितना, 180 डिग्री जो हमारा होता है वो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है। तो आप समझिए कि ये क्या है, सही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ओहो, हम तो यहाँ पर मैंने मिटका लिया है, यहाँ पर और साइज बड़ा करता हूँ। तो आपको समकोण त्रिभुज आया कि नहीं आया, एक कोण कितना होगा, 90 डिग्री का होगा, बाकी कितना भी होगा तो चलेगा। लेकिन बस ये चीज़ें ख्याल रखना है कि दोनों कोणों को जोड़ेंगे, मतलब एक 90 हो गया और इन दोनों को अगर जोड़ेंगे तो हमारा कितना होना चाहिए, 90 ही होना चाहिए। तो वो आपको कहलाएगा समकोण त्रिभुज। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर आपको समझा रहा हूँ, समझिए, गौर कीजिएगा, गौर कीजिएगा, जरा सा भी मिस कीजिएगा आपको समझ ना नहीं आएगी। तो मानते हैं यहाँ पर कितना होना चाहिए, 90, तो एक हमारा 90 तो हो गया। अब दूसरा मान लेते हैं, यहाँ पर हम 70 मान लेते हैं।
कोण का मान हमारा 90 होगा, बाकी में आप कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन हाँ जोड़ने पर हमारा टोटल ये सबको जोड़ने पर कितना आना चाहिए, 180 डिग्री आना चाहिए। जैसे हम यहाँ पर एक तो 90 लिख दिए हैं और दूसरा यहाँ पर मैंने आपको बताया, अभी मान लेते हैं यहाँ पर 40 ले लेते हैं, 40, ये 40 डिग्री है और यहाँ पर क्या है 40 यहाँ हो गया और यहाँ पर 50। अब तीनों को जोड़ते हैं तो क्या हमारा 180 डिग्री आ जाएगा? जी हाँ, अगर हम तीनों को जोड़ते हैं तो हमारा 180 डिग्री आ जाएगा। तो ये आपको क्या है, ये आपको समकोण का है। यहाँ पर देख सकते हैं ये समकोण की पहचान है, मतलब एक कोण क्या है 90 डिग्री है ही, बाकी कोण क्या है देख सकते हैं, इन दोनों को जोड़ेंगे तो हमारा 90 आ ही जाएगा। तो परिभाषा में बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर इसको अगर आप लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको देखकर ही समझ गए होंगे कि आखिर समकोण होता क्या है। तो यहाँ पर इसको बिल्कुल गहराई से आप समझ सकते हैं। दोबारा से पढ़ लीजिए, ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक मान 90 डिग्री हो, मतलब एक मान 90 डिग्री है, बाकी कोणों का योग कितना होना चाहिए, 90 होना चाहिए। मतलब ये 60 है और 30 है, ये दोनों को जोड़ेंगे तो 90 हो ही जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आप समझ सकते हैं। तो यही आपको कहलाता है समकोण त्रिभुज। और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमारा होता है 180 डिग्री, ये बात जरूर ख्याल रखिएगा, ठीक है। जी हाँ साथियों, अगर आप यहाँ पर आसानी से देखिएगा तो न्यून कोण त्रिभुज लिखा हुआ है और यहाँ न्यून का मतलब होता है एक्यूट और कोण का मतलब एंगल और त्रिभुज का मतलब ट्रायंगल। तो इसको समझना कैसे है, तीनों को अगर हम साथ ही पढ़ते हैं तो न्यून कोण त्रिभुज ये किसे कहते हैं, क्या होता है, तो मैंने आसानी से लिख रखा है, बहुत ही आसान है। वो क्या है तो यहाँ पर समझिए, ऐसे त्रिभुज जिनके सभी अंतःकोण का मान 90 डिग्री से कम हो उसे हम कहते हैं न्यून कोण त्रिभुज। देखिए आपको उदाहरण से समझा रहा हूँ, आप इजी वे में समझ जाइएगा। एक बार और से पढ़ते हैं हम, लिखा क्या हुआ है कि ऐसे त्रिभुज जिनके सभी अंतःकोणों का मान 90 डिग्री से कम हो तो हम उसको क्या कहते हैं, न्यून कोण त्रिभुज कहते हैं। जैसे मैं आपको मैं समझा रहा हूँ, ध्यान दीजिए। अभी अभी आपने यही देखा होगा ना, तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, न्यून कोण त्रिभुज लिखा हुआ है। तो यहाँ पर परिभाषा में भी मैंने लिख रखा है ऊपर कि ऐसे त्रिभुज जिनके सभी अंतःकोण, अंतःकोण कहने का मतलब होता है साथ ही अंदर के कोण, ये अंदर के कोण है, ये भी अंदर के कोण है और ये भी अंदर के कोण है, ओके। तो अंतःकोणों का मान क्या हो, 90 डिग्री से कम हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 75 90 से कम होता है और 75 यहाँ पर भी 90 से कम होता है और 30 क्या है, 90 से कम होता है। तो उसे हम क्या कहते हैं, न्यून कोण कहते हैं, न्यून कोण त्रिभुज कहते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने 90 से कम लिखा है, यहाँ पर भी 90 से कम लिखा है और यहाँ भी यहाँ पर भी 90 से मैंने कम लिखा है। अगर आप इन तीनों को जोड़िएगा ना, इन तीनों को जोड़िएगा तो आपका आ जाएगा 180। और आपको भी पता है त्रिभुज का तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 होता है। तो आपको न्यून कोण त्रिभुज आ गया होगा। तो यही थी आपकी परिभाषा। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख रखा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए।
अधिककोण त्रिभुज, तो आइए इसको बहुत ही गहराई से समझते हैं। तो साथियों यहाँ पर लिखा हुआ है अधिककोण त्रिभुज, जिसका इंग्लिश होता है ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल। ओके, तो इसका परिभाषा आपको भले ही समझ ना आए, लेकिन एग्जाम्पल से आपको बिल्कुल समझ आ ही जाएगा। तो गाइज यहाँ पर लिखा हुआ है ऐसा कोण जिसका एक कोण 90 डिग्री से अधिक हो तथा बाकी कम हो, उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। तो यहाँ पर आपको आसानी से दिख रहा है, जी हाँ, आपको बिल्कुल आसानी से दिख रहा होगा कि ऐसा कोण जिसका एक कोण 90 डिग्री से अधिक हो तथा बाकी कम हो, उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण समझते, अधिक कोण कहते हैं। ठीक है, अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, तो आइए इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि आखिर इसको समझना कैसे है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल बहुत ही आसान है यार। देखिए यहाँ पर ये क्या है, पहला कोण है, पहला नहीं आगे पीछे यहाँ पर बी है, पहला यहाँ है, दूसरा यहाँ है और तीसरा यहाँ है। ओके, तो यहाँ पर त्रिभुज के पहला कोण है यहाँ ये और यहाँ फिर यहाँ। ठीक है, तो ये सब क्या है, त्रिभुज के कोण है और इन तीनों कोणों का मान कितना होता है, तो आप सबको पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है, 180 डिग्री होता है, ये चीज पता होगा। ओके, तो गाइज यहाँ पर लिखा हुआ है अधिक कोण त्रिभुज, तो ओहो, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इजीली आपको दिख क्या रहा है कि 120 यहाँ पर है और 30 डिग्री यहाँ पर है और 30 डिग्री यहाँ पर है। अगर हम इन तीनों को आपस में जोड़ते हैं तो आप देखेंगे कि आपका कितना आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। जी हाँ, 180 डिग्री आ जाएगा। यकीन नहीं है तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आसानी से दिख रहा है आपको 30 डिग्री यहाँ है, 120 डिग्री यहाँ है और 30 डिग्री यहाँ है। इन तीनों को जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि ये हमारा क्या है, सही है। तो देखिए यहाँ पर आपको अधिक कोण त्रिभुज में यही चीज़ समझना होता है क्या, कि एक कोण का मान कितना होना चाहिए, 90 डिग्री से अधिक। तो यहाँ पर देख सकते हैं 30 क्या है, 90 से कम है और यहाँ पर भी 30 क्या है, 90 से कम है। लेकिन यहाँ पर देखें 120 क्या है, 90 से अधिक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा त्रिभुज का यहाँ जो कोण है बन रहा है 120 डिग्री है, मतलब ये 90 से कितना है, बड़ा है। जी हाँ, 90 से ये बड़ा है तो 90 से एक तो बड़ा हो गया, बाकी कितना है, छोटा है। तो यहाँ पर 30 छोटा है और यहाँ पर 30 छोटा है। तो यहाँ पर एक कोण बड़ा है बाकी छोटा है, तो ये आपका क्या है, अधिक कोण का चिन्हासी है। ओके, तो अधिक कोण त्रिभुज आप समझे कि नहीं समझे?
अधिक कोण त्रिभुज में बस आपको यही चीज़ ख्याल रखना है कि एक कोण कितना होगा, 90 डिग्री से अधिक होगा और बाकी कितना होगा, कम होगा, उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। तो क्या आपको परिभाषा समझ आया कि नहीं आया? जैसे यहाँ पर और इसको गहराई से समझते हैं। जैसे यहाँ पर आप समझिए, यहाँ मानते हैं 120 नहीं दिया रहता, ओके, मानते हैं यहाँ 120 नहीं है, यहाँ 100 मानते हैं, 100 मानते हैं 100 डिग्री है, ठीक है। तो गाइस 100 डिग्री है तो क्या ये 90 से 100 अधिक है? जी हाँ अधिक है। तो 90 से अधिक 100 हो गया और यहाँ 100 हो गया, तो यहाँ पर आप हमको पुराना कितना है टोटल तीनों को जोड़कर 180, तो 100 तो हो गया। अब कितना चाहिए हमें, चाहिए 80, तो 100 यहाँ हो गया, तो इसको हम ले लेते हैं 50 और इसको काट देते हैं और यहाँ ले लेते हैं आपका हो जाएगा 30, वो सही हो जाएगा। तो इन तीनों को अगर हम आपस में बहुत जोड़ते हैं तो बहुत ही आसानी से आपको क्या आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। तो 180 डिग्री आ जाएगा, इसका मतलब ये है कि आपका क्या है, ये सही है। तो आपको अधिक कोण त्रिभुज आया कि नहीं आया, बस आसानी से ख्याल रखिएगा कि एक कोण का मान क्या होगा, ज़्यादा होगा और बाकी छोटा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर समझ सकते हैं आप देखकर, ठीक है। तो यहाँ पर 120 क्या है, एक कोण है तो ये क्या है, ज़्यादा है, बाकी कम है या नहीं कम है। लेकिन हाँ आपको बैठाना वही होगा ताकि तीनों को जोड़ने पर हमारा कितना आना चाहिए, 180 डिग्री आना चाहिए, ठीक है। तो एक कोण अधिक हो बाकी कम हो, कितना से अधिक हो, यानी 90 से अधिक हो, ठीक हो। तो यहाँ पर आपको समझ आ गया हो। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा कुछ भी सीखते हैं तो बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। Bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए।